देख बिना ब्रेक।
Download Tak app.
अगर हेडलाइन इस तरीके से डिजाइन होती है जिसमें एजेंडा की बू आने लगी है, तो उसको रोकने की जिम्मेदारी किसकी थी? या फिर जिनकी रोकने की जिम्मेदारी थी असल में वही एजेंडा घुसा रहे थे और आज उनको बुरा लग रहा है तो इसलिए वो हम पे आरोप लगा देते हैं कि साहब आप एजेंडा चला रहे हो।
आप ठीक कह रहे हैं। देखिए, अगर मीडिया पे बात करेंगे तो बात बहुत अलग हो जाएगी। आज की स्थिति यह है, मैं दो तरह से चैनलों को देखता हूँ।
हम्म
एक है जो भक्त चैनल हैं, एक है जो अभक्त चैनल है।
हम्म
दुर्भाग्य क्या है कि भक्तों का इतना ज़्यादा बोलबाला होने लगा है कि जो अभक्त था वो भी भक्त दिखने लगा है। जिस चैनल पर एक बड़े नेता का कभी कवरेज नहीं आता था, उस चैनल पर अब बाकी के चैनलों में आए ना आए, उस पर लाइव आएगा। वो अपने को प्रगतिशील कहता है। तो मेरा कहना यह है कि भैया जैसी बहे जै, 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 जैसी नहीं नहीं नहीं, नहीं जैसी बहे बयार पीठ तब तैसी दीजिए।
मतलब किसी को किसी को बायकॉट करके रखना ही प्रगतिशील होने की निशानी है क्या?
ये देर से समझ में आया है हिंदुस्तान के मार्क्सवादियों को, यद्यपि प्रगतिशीलों को बहुत पहले समझ में आने लगा था।
हम्म
असल में क्या है कि आनंद जी मार्क्सवादियों से कुछ ज़्यादा आतंक है, इनको काफ़ी प्रताड़ित किया होगा किसी ने। अभी बता रहे थे ना कि छापने से मना कर दिया, संपादक पहुंच गया। मैं अरे सुन लीजिए, सुन लीजिए भाई, ऐसा होता है हुक्का पानी तक बंद कर देते हैं।
छोटी प्रसार संख्या वाले बड़े अखबार का सब।
मैं रहा हूँ सीपीएम में, मुझसे बेहतर कोई नहीं जानता, मैंने खुद प्रैक्टिस यही की है,
कि, कितनों के हुक्का पानी बंद कराया आपने?
बहुतों के कराए। मेरा कहना यह है कि मैं खुद एक निशानची था और, और, और
इतना कम से कम सर यकीन दे दीजिएगा कि इसके बाद आज जो बोल रहे हैं आपका हुक्का पानी बंद नहीं हो जाएगा।
नहीं नहीं नहीं, अच्छा हुआ क्या है कि
<laughs>
अब हुक्का पानी चाहिए नहीं इनको।
सुनिए ना, ना मैं हुक्का, मेरा कहना यह है कि ना मैं लेफ्ट का हूं ना मैं राइट का हूं, और बीच में बड़ी रिस्क है।
ऐसा आप सोचते हैं? नहीं नहीं, ये आपका सोचना है ना सर।
क्यों सड़क पर अगर आप बीच में चलोगे तो इधर से भी मार जाएगा, उधर से भी मार जाएगा, तो हमारे जैसों की बहुत दिक्कत है। मैं एक और बात कहना चाहता था कि इतना आतंक भी मत जानिए। स्थिति क्या है कि आज हम पॉलिटिकली करेक्ट ज़्यादा लिखते हैं, मार्क्सवादी भी नहीं लिखते। आज आप किसी एक अच्छे सुसंगत प्रगतिशील को या मार्क्सवादी को ले आइए, मालूम पड़ेगा अगले ही क्षण वो क्या कर रहा है। सुबह फोन कर रहा है, भैया वो आपके बारे में लिख दिया, आपकी लाइन आ गई, आपका नाम दे दिया, मैंने जरा देख लेना। जब रचना इस लेवल पर आ जाए, अरे भैया मैंने कर दिया है आपका, पचौरी जी जरा रिव्यू कर, मैं बताऊं आपको, मैंने पता नहीं कितने रिव्यू किए, और मेरी पचास किताबें हैं, सब खराब होंगी, एक आध तो ठीक होगी ना। कोई बंदा रिव्यू करने को तैयार नहीं है। कारण क्या है कि मैं किसी को खिलाता नहीं, आपने किया है, किसी को खिलाता नहीं, पिलाता नहीं, शाम को बैठता नहीं।
हमने किया था, हमने किया था रिव्यू।
जब से हिंदी साहित्य में शाम का बैठना शुरू हुआ है, और शाम को बैठना है ना, ये जो शाम का बैठना है हिंदी साहित्य इससे संचालित है, विचारधारा से भी नहीं है।
लेकिन मैं एक बात।
सिर्फ इतना है कि अगर आज मोदी जी लेखकों को ये कह दे कि भैया जरा आना बात करनी है, तो कौन ऐसा होगा जो ना आएगा? माफ कीजिएगा, मैं बहुत एक एक रग जानता हूं लेखकों के।